दोस्तों, मैं हूँ भारतीय Railway में असिस्टेंट loco pilot. 2018-19 की जो वैकेंसी आई थी मैं उसमें सेलेक्ट हुआ था और इस वीडियो में मैं आपको अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा कि कैसे आप Railway में loco pilot बन सकते हैं, कैसे आपको तैयारी करनी है, किन पॉइंट्स पर आपको ध्यान देना है और दूसरों ने क्या-क्या गलतियां की जो आप ना करें। इस वीडियो में हम और भी बहुत सारी चीज़ें देखेंगे, जैसे कि loco pilot में कौन-कौन फॉर्म भर सकते हैं, क्या उनकी सैलरी होती है, कैसे आप अपनी तैयारी शुरू कर सकते हैं, क्या-क्या स्टेजेस होती हैं, साथ ही साथ loco pilot के जो अलग-अलग एग्ज़ाम आएंगे C B T one, C B T two, उनका क्या-क्या सिलेबस होगा, एक-एक पॉइंट पूरा सिलेबस मैं आपको बताऊंगा। साथ ही साथ किन-किन बुक्स को आपको पढ़ना है, रेफर करना है, कौन-कौन सी बुक्स आपको ये नौकरी दिलवाएंगी, ये सब भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगा। फिलहाल इस वीडियो को शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। 2018-19 की वैकेंसी के बाद अब 2024 में पूरे पूरे चांस हैं Railway में loco pilot की वैकेंसी निकलने का, क्योंकि चुनाव भी आने वाले हैं। और इस वीडियो में हम सिर्फ 6 महीने की बात करेंगे कि 6 महीने में इस एग्जाम की तैयारी किस तरह से करनी है। आप में से दोस्तों बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो एसएससी की या और किसी एग्जाम की दरोगा वगैरह की तैयारी कर रहे होंगे या करी होगी। समझ लो अगर आपने तैयारी की है तो आपको तो कोई दिक्कत आने वाली है ही नहीं Railway में, पर जिन्होंने तैयारी नहीं की, जो फ्रेशर हैं या जो पढ़ने में थोड़े से कमज़ोर हैं, ये उनके लिए है। ठीक है, सबसे पहले एलिजिबिलिटी की बात कर ली जाए कि इस फॉर्म को कौन-कौन भर सकता है। तो जब भी ये फॉर्म आते हैं तो इसमें एएलपी और टेक्नीशियन दो जॉब निकलती हैं। टेक्नीशियन में कुछ प-, जो पोस्ट होती हैं उसमें ट्वेल्थ पास मांगा जाता है और जो बची हुई कुछ पोस्ट होती हैं उसमें आईटीआई ही मांगा जाता है। ध्यान रखने का, द-, ध्यान रखना, टेक्नीशियन की जो आईटीआई वाली पोस्ट है उसमें सिर्फ आईटीआई वाले ही भर सकते हैं, बीटेक वगैरह वाले नहीं भर सकते। पर जो असिस्टेंट loco pilot की जो पोस्ट होती हैं उसमें क्या-क्या मांगते हैं या कौन-कौन उसको भर सकता है, उसको आप टेंथ के बाद जिसने आईटीआई की हो वो भी भर सकता है, इलेवन ट्वेल्थ के बाद की हो तब तो भर ही सकते हो, पर अगर जिसने टेंथ के बाद भी आईटीआई कर ली हो वो भी भर सकता है, डिप्लोमा किया हो या फिर बीटेक किया हो वो भर, सब भर सकते हैं, बशर्ते आपकी कंप्यूटर साइंस ब्रांच ना हो, कंप्यूटर साइंस को अलाउ नहीं करते हैं। बहुत से बच्चे सवाल पूछते हैं कि आर्ट्स कॉमर्स वाले भी भर सकते हैं क्या? तो दोस्तों जब हम कॉमर्स सब्जेक्ट लेते हैं तो वो किस क्लास से लेते हैं, वो इलेवन ट्वेल्थ में लेते हैं। पर अगर आपने आईटीआई कर लिया है तो कुछ दिक्कत नहीं है, आप टेंथ के और आईटीआई के अपने डॉक्यूमेंट्स लगा देना और आप एलिजिबल हो जाएंगे। ठीक है, सैलरी की बात करी जाए तो देखिए सरकारी नौकरियों में ये ग्रुप सी की नौकरी है और सरकारी नौकरियों में ग्रेड पे चलता है। जैसे कि पुलिस की बात करें तो सिपाही का ग्रेड पे होता है 1900 और दरोगा का ग्रेड पे होता है 4200। ऐसे ही यहाँ पर Railway में असिस्टेंट loco pilot का ग्रेड पे होता है 1900 और loco pilot का ग्रेड पे होता है 4200।
loco pilot प्रमोशन के बाद बनते हैं। सबसे पहले आप भर्ती होंगे 1900 ग्रेड पर, जिसकी की तनख्वाह तैंतीस चौंतीस हज़ार होगी, पर क्योंकि आप ट्रेन चलाएंगे और ट्रेन चलाने पर जो किलोमीटर बनते हैं उसके रुपए अलग से मिलते हैं अलाउंस के तौर पर, तो कुल मिला के आपकी तनख्वाह पचास हज़ार या फिर इससे भी दस पंद्रह हज़ार रुपये ऊपर हो सकती है। डिपेंड करता है आप कितनी ट्रेन चलाते हैं। Railway में यही हिसाब चलता है। मान लीजिए आपकी नाइट ड्यूटी ज़्यादा लग रही है तो नाइट के कुछ भत्ते मिलते हैं, किलोमीटर के कुछ भत्ते मिलते हैं, और ये सब भत्ते छोटे छोटे भत्ते जुड़ के सैलरी थोड़ी सी ज़्यादा हो जाती है। तो पचास साठ हज़ार आप मान के चलो कि आप जब असिस्टेंट loco pilot बनेंगे तो आपको पचास साठ हज़ार रुपये तनख्वाह मिलेगी। क्या आपको पेंशन मिलेगी क्योंकि ये सरकारी नौकरी है? नहीं, पेंशन नहीं मिलेगी जैसे पहले मिलती थी। अब अलग स्कीम आ गई है, अब न्यू पेंशन स्कीम आ गई जिसको कि हम एनपीएस बोलते हैं। इसमें क्या होगा, आपकी सैलरी से रुपए कटते जाएंगे और बुढ़ापे में जब वो इकट्ठे हो जाएंगे तो वही रुपए आपको वापस कर दिए जाएंगे पेंशन के तौर पर। प्रमोशन का क्या समय फिक्स होता है कि हम कब loco pilot बन जाएंगे? नहीं, ये ऐसा होता है, मान लीजिए पचास loco pilot और पचास एएलपी हैं। अब जब पचास loco pilot में से पाँच रिटायर हो गए तो पाँच की जगह खाली हो गई, तो पाँच असिस्टेंट loco pilot को प्रमोट कर देंगे, ये loco pilot बना देंगे। तो इसी तरह से जैसे जैसे ऊपर वाले रिटायर होते जाते हैं ऐसे ही नीचे वाले प्रमोट होते जाते हैं। पाँच साल भी लग जाते हैं, दस साल भी लग जाते हैं, पंद्रह साल भी लग जाते हैं, तीन साल भी लग जाते हैं, कोई फिक्स नहीं होता। पर हाँ, जब आप loco pilot बन जाएंगे तब आपकी तनख्वाह अस्सी हज़ार से एक लाख के बीच में तो रहेगी रहेगी। और अगर आप ज़्यादा ट्रेन चलाते हैं, ज़्यादा किलोमीटर बनते हैं, तो आपकी तनख्वाह सवा लाख के आसपास या एक लाख दस हज़ार, एक लाख बीस हज़ार भी बन जाएगी। पर बहुत से बच्चे इसमें बड़े खुश होते हैं कि इतनी तनख्वाह होती है, तो भैया उतना इनकम टैक्स भी कट जाता है, ऐसी चिंता वाली कोई बात नहीं है। अब जो बच्चे एसएससी की तैयारी कर रहे हैं या दूसरे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, उनकी तो तैयारी है ही पूरी। एसएससी समझो Railway, एसएससी और Railway का सिमिलर समझो, सिर्फ एसएससी में से इंग्लिश हटा दो, समझो बचा हुआ सिलेबस Railway का हो गया। पर जिन बच्चों ने अभी कहीं कोचिंग नहीं लगा रखी, कहीं एसएससी की तैयारी नहीं करी, कुछ तो ऐसे ही होंगे जो फ्रेश होंगे, बिल्कुल पास होके आए हैं, वो कैसे करें तैयारी? तो भैया ये समझ लो, अब आपको अगले छः महीने तक डेली पाँच छः घंटे पढ़ना है। जब आप पाँच छः घंटे पढ़ोगे ना तो आप खुद मानोगे कि पाँच छः घंटे भी कम है। आप कहोगे पाँच छः घंटे में तो दो ही तीन टॉपिक हो पाते हैं, ठीक है। तो पर शुरुआत करनी है दो घंटे, तीन घंटे, चार घंटे से, और जब आपको अच्छा लगने लगेगा तो आपका समय खुद बढ़ता जाएगा पढ़ने का। इसके अलावा कोई टेंशन नहीं लेनी, खूब खेलना कूदना है। शाम को अगर आप क्रिकेट खेलते हो क्रिकेट खेलो, बैडमिंटन खेलते हो बैडमिंटन खेलो। अगर कोई दावत है, पार्टी है, शादी है, ये मत करो अरे मैं तो मत पढ़ना है, मैं शादी में नहीं आ पाऊंगा ना। हर शादी में जाओ, हर पार्टी में जाओ, इससे क्या होगा, आपका मन खुश रहेगा, आपका मानसिक संतुलन अच्छा बना रहेगा, आपका मन खुश रहेगा, आप खुश रहोगे, स्वस्थ रहोगे तो अच्छा पढ़ पाओगे। अच्छा पढ़ोगे का मतलब है आपका दिमाग अच्छा चलेगा, अच्छे से सवाल कर पाओगे, कम मेहनत में अच्छा याद होगा।
दूसरा तरीका, बेस्ट तरीका मैं बताता हूँ, जो कि मेरा personal experience था। बच्चों को ट्यूशन पढ़ाने लग जाओ भैया, आपकी तैयारी समझ लो अपने आप हो जाएगी। बहुत से बच्चे सोचते हैं हम कोचिंग करेंगे, अरे कोचिंग पढ़ाओ आप, ट्यूशन पढ़ाओ छोटे बच्चों को, सिक्स से टेंथ तक वालों को पढ़ा लो मैथ। आपको समझ लो अगर आपने सिक्स से टेंथ तक बच्चों को मैथ पढ़ा ली दो तीन साल चार साल, तो समझ लो आपने किसी भी एग्ज़ाम की मैथ कर लोगे, ठीक है। तो भैया बच्चे पकड़ लो, पैसे भी मिलेंगे और आपकी तैयारी भी चलेगी। मैथ और साइंस पर फोकस रखना सिक्स से टेंथ तक। मैं आपको अपना एक्सपीरियंस बताता हूँ। मैंने ट्वेल्थ के पास करने के बाद मेरे फिजिक्स में बहुत कम नंबर आए थे, तो मुझे बड़ा दुख लगा था। तो मैंने गर्मियों की छुट्टी में फिजिक्स की किताब दो तीन बार पढ़ डाली। तो इसके बाद मुझे बहुत अच्छी समझ में आ गई। इसके बाद मैंने ट्यूशन पढ़ाने शुरू कर दिए, पहले इलेवेंथ वालों को, फिर ट्वेल्थ वालों को भी। <clears throat> एक साल पढ़ाया, दो साल पढ़ाया, तीन साल पढ़ाया, मैंने करीब छः सात साल पढ़ाया। जब तक मेरी कंप्लीट हुई पढ़ाई तब तक मैं पढ़ाता रहा। पढ़ाई करने के बाद जब ये Railway की वैकेंसी निकली तो मैंने मज़े मज़े में भर दिया था। मैं मज़े मज़े में पेपर दे आया था, पर मेरा पेपर बहुत अच्छा हुआ, हर एग्ज़ाम में बहुत अच्छे नंबर आए और उसका एक ही कारण था कि मैं ट्यूशन पढ़ाता था। जब मेरा पहला एग्ज़ाम पास हुआ तो मुझे मोटिवेशन मिला कि भाई मेरा निकल सकता है भाई। वरना सरकारी नौकरी के लिए दिमाग में क्या होता है कि आपको बहुत पढ़ना पड़ेगा, कोचिंग पढ़नी पड़ेगी। जब मैंने पहला एग्ज़ाम दिया, मैं उसमें पास हुआ तो मैं मोटिवेट हुआ। इसके बाद मैंने पढ़ाई शुरू करी घर पे, वाकई में मैंने पढ़ाई शुरू करी, फिर सारे एग्ज़ाम निकाले। पर पहला एग्ज़ाम मेरे ट्यूशन के बल पे ही निकला था और इसी का मुझे फ़ायदा हर एग्ज़ाम में भी मिला। आप सब्जेक्ट वाइज कॉपी बनाओ, साफ साफ नोट्स बनाओ, कोई भी यूट्यूब चैनल पकड़ लो, कोई भी जिसने सिलेबस कंप्लीट करा रखा हो वो। जैसे ज़रूरी भी नहीं है कि एक ही चैनल से सारे सब्जेक्ट पढ़ो। जो सबसे अच्छा मैथ पढ़ा रहा वहाँ से मैथ पढ़ लो, जो सबसे अच्छी रीजनिंग पढ़ा रहा वहाँ से रीजनिंग पढ़ लो, जो सबसे अच्छी साइंस पढ़ा रहा वहाँ से साइंस पढ़ लो, ठीक है। और अपना सिलेबस पूरा कर लो, ठीक। एग्ज़ाम की क्या क्या स्टेजेस होती हैं, क्या क्या आपके सामने Railway में loco pilot बनने में क्या क्या रास्ते में आएँगे। सबसे पहले एक एग्ज़ाम होगा जिसका नाम होगा C B T one. C B T की पूरा नाम होता है कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट, यानी कंप्यूटर के ऊपर टेस्ट। तो सी बी टी वन में जो बच्चे पास हो जाएँगे वो सी बी टी टू में जाएँगे। सी बी टी वन के पेपर के नंबर कहीं नहीं जुड़ेंगे। सी बी टी टू में दो पेपर होंगे, एक पहले जैसा ही पेपर होगा मैथ रीजनिंग साइंस जी के, और एक टेक्निकल होगा। जैसे आपने अपनी कोई ब्रांच भरी होगी कि भाई मैं इलेक्ट्रिकल से हूँ, कोई किसी ने लिखा होगा मैं इलेक्ट्रॉनिक्स से हूँ, किसी ने लिखा होगा मैं मैकेनिकल से हूँ, तो उस सब्जेक्ट की नॉलेज चेक करने के लिए टेक्निकल एग्जाम होगा और इसमें पास होना जरूरी है। जो बच्चे टेक्निकल में फेल हो जाएँगे वो इस नौकरी से बाहर हो जाएँगे।
जो बच्चे टेक्निकल में पास होंगे, पासिंग मार्क्स लाएंगे, वो सीबीटी टू के नंबर देखे जाएंगे। जिसके सीबीटी टू के नंबर ज़्यादा होंगे वो फिर साइको में जाएगा, यानी अगली स्टेज साइको है। साइको से लोग बहुत डरते हैं, साइको कुछ नहीं होता दोस्तों। जब आप सीबीटी टू पास करके साइको की तरफ बढ़ेंगे, उस समय बहुत सारे जो कोचिंग वाले हैं, जैसे अभी अपने वीडियो निकालते हैं ना कि देखिए Railway के लिए, देखिए एसएससी के लिए, उस समय वो अपनी वीडियोस निकालेंगे, देखिए साइको के लिए हमने कोचिंग चालू कर दी है। बस कुछ नहीं करना है आपको, ऑनलाइन टेस्ट सीरीज ले लेनी है साइको की और डेली प्रैक्टिस करते जाना है। सिंपल से सवाल होते हैं साइको में, है ना, मतलब आईक्यू बेस, जैसे बचपन में नहीं पूछते थे एक ड्राइवर इधर से एक उधर, मतलब आप समझ जाओगे, मैं आपको बताऊंगा किसी दिन। जो बच्चे साइको में पास हो जाएंगे, सीबीटी टू और साइको के पेपर से ही मेरिट बनती है। सीबीटी टू का सत्तर परसेंट और साइको का तीस परसेंट जोड़ते हैं तब मेरिट बनती है। जो बच्चे इन तीनों के पेपर में धीरे धीरे करके पास हो जाएंगे एक एक करके, उन बच्चों को डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। जो उन्होंने ईमानदारी से सारे असली डॉक्यूमेंट लगा रखे होंगे, डिटेल्स भरने में गलतियां नहीं की होंगी, वो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में पास हो जाएंगे। आप लोग को लिए एक सलाह है, अगर आपके कुछ डॉक्यूमेंट ऐसे हैं जिनमें कि अलग स्पेलिंग है, मान लीजिए आपके टेंथ के सर्टिफिकेट में अलग स्पेलिंग है या डीओबी अलग है या फादर्स नेम अलग है दूसरे डॉक्यूमेंट से, तो सभी डॉक्यूमेंट्स को एक जैसा करवा लो। स्पेलिंग्स की बड़ी दिक्कत आती है, है ना। मान लो आपके किसी टेंथ में और निवास प्रमाण पत्र में नाम अलग अलग हैं तो सेम करा लो अभी से ही। इसके बाद होता है मेडिकल। मेडिकल में आपकी आँख, नाक, दिल, ये सभी चीज़ें देखी जाती हैं, ठीक है। मेडिकल के लिए सबसे अच्छी सलाह मैं बताऊंगा, अभी बताऊंगा, आगे बताऊंगा, आगे आएगा, टेंशन नहीं है। मेडिकल के बाद बनती है मेरिट। मेरिट के बाद आपको ट्रेनिंग में भेज दिया जाएगा। फिर तो कुछ तो होता रहे, कुछ भी होता रहे, आप भैया Railway में आ गए, समझो आपकी नौकरी लग गई। अब आप सवाल पूछोगे कि भैया बुक्स कौन सी लें, तो मैं एक बुक जिसको कि चीख चीख के बताता हूँ पहले से ही, इस बुक ने समझो ये बुक अकेली ऐसी बुक है जो आपकी नौकरी लगा देगी। ये कैसी बुक है? ये किरण पब्लिकेशन की बुक है और ये है सॉल्व पेपर। जब हम 2018-19 में थे तो उससे पिछली वाली भर्ती के सॉल्व पेपर सॉल्व करते थे, मतलब मैं तो करता था। अब आप दो हज़ार तेईस चौबीस पच्चीस की भर्ती देखोगे तो आप पिछली भर्ती जो कि 2018 में आई थी उसके पेपर सॉल्व करोगे नहीं करोगे? भाई तभी तो आपको पता चलेगा। हर बच्चे का ये सब सोच होती है कि यार देखूं तो कि Railway का पेपर कैसा आता है, तो लो ना, देखो ना। जब आप इस पेपर को सॉल्व करोगे भाई, ये पिछहत्तर सवाल को साठ मिनट में जब आप सॉल्व करोगे तभी तो आपको पता चलेगा मैं Railway का पेपर एक घंटे में कर पा रहा हूँ नहीं कर पा रहा हूँ।
बाद में पता चलता है कि अरे मेरे चार पे सवाल छूट गए, मेरे पाँच सवाल, मेरा भाई साहब आज तक एक सवाल नहीं छूटा। क्यों नहीं छूटा? क्योंकि strategy बनाई हुई थी। क्या strategy, कैसे बनती है strategy? प्रैक्टिस से। आपने एक पेपर सॉल्व किया, आपने देखा कि मेरे पिछहत्तर सवाल साठ मिनट में नहीं हो पा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं। आपने अगला पेपर और स्पीड से सॉल्व किया, आपने देखा अभी भी मेरे को नहीं हो पा रहे हैं सॉल्व। आप डेली सॉल्व करते जा रहे हो, एक दिन, दो दिन, पाँच दिन, छः दिन, दस दिन, पंद्रह दिन में ही आप देखोगे अगर आपकी टाइमिंग नहीं बैठ रही थी एक घंटे में पिछहत्तर सवालों की, तो दस पंद्रह दिन बाद दस आपकी टाइमिंग बैठेगी, आप एक घंटे में पिछहत्तर सवाल करोगे। ठीक है, जब आप ये सब कर लोगे, एक महीने प्रैक्टिस कर लोगे, तब आप बहुत कॉन्फिडेंस के साथ एग्जाम पेपर में बैठोगे और आप साठ मिनट के आप पचपन मिनट में बैठ करके बैठोगे पिछहत्तर सवाल। आप कहोगे मुझे तो टाइम एक्स्ट्रा पड़ गया। ये किरण पब्लिकेशन की बुक है जिसमें कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है, कहीं से खरीद लो भैया, चाहे आप दुकान से ले आओ, ऑनलाइन ले आओ, कहीं से ले आओ, वो आपकी मर्जी है। ठीक है, मेरा काम है सलाह देना क्योंकि मैंने भी खरीदी थी। इसके अलावा अगर आपको फिर टॉपिक वाइज पढ़ना है तो आप चाहे तो इनकी मैथ की किताब ले लो, रीजनिंग की किताब ले लो, है ना, मैथ की भी है मेरे पास, ठीक है, मैथ की भी है। टॉपिक वाइज सवाल चलेंगे, टॉपिक वाइज। टॉपिक वाइज सवाल करने में फ़ायदा क्या होता है, आपको ट्रिक्स की जरूरत नहीं पड़ती, आपको ट्रिक्स की जरूरत नहीं पड़ती। आप सॉल्व करते करते सेम फॉर्मूले से दस सवाल सॉल्व करोगे तो आपको खुद ही आ जाएगा। एक इनकी ये बुक भी आती है, इसमें पुराने पुराने दिनों में जो सवाल आते थे, मैं इससे सोशल जीके से, हिस्ट्री से, ज्योग्राफी से, पॉलिटी से, साइंस से, ये सारी, ये सारे सवाल इनमें हैं। ठीक है, सार संग्रह नाम से है। ठीक, और जो प्रीवियस ईयर वाली क्वेश्चन पेपर वाली किताब है वो तो भाई साहब आप ले लो, नौकरी का सवाल है। लोग नौकरी लगाने के लिए आपने देखा होगा ना, बहुत सी जगहों पे आपने देखा होगा पैसे देते हैं लोग, कई कई लाख रुपए दे देते हैं नौकरी लगाने के लिए। किताबें तो मस्त हैं, मेरा कम, कम से कसम से बता रहा हूँ, कसम से मेरे कमरे की अलमारी पूरी भरी होती है किताबों से। अब नहीं भरी होती, तब भरी होती थी। मैं जो फॉर्म भरता था उस फॉर्म, जैसे मान लो मैंने Railway का भरा तो मैं Railway से रिलेटेड बहुत सारी किताबें ले आता था। मैंने कभी बैंक का पेपर नहीं दिया, पर मैं बैंक की किताबें लेके आया, है ना, समझ लो मैं, मैं मेरा कमरा लाइब्रेरी बन सकता था। तो किताबें बहुत ज़रूरी होती हैं, ठीक है, किताबें बहुत ज़रूरी होती हैं। तो आप ये किरण पब्लिकेशन की प्रीवियस ईयर वाली कहीं से भी ले सकते हो, ज़रूर रखना, इससे आपको अपना लेवल पता चलेगा। इंग्लिश में देखो लेवल सुनने में कितना अच्छा लग रहा है, अगर मैं हिंदी में बोलूँ तो आपको अपनी औकात पता चलेगी प्रीवियस ईयर से, है ना। आपको पता चलेगा कि आपके पिछहत्तर नंबर में से पिछहत्तर में से कितने नंबर आ रहे हैं एक घंटे में, क्या आप नौकरी ले पाओगे या नहीं ले पाओगे। आप देखोगे कि अगर पिछहत्तर में से पचपन नंबर आ रहे हैं तो आप किस सब्जेक्ट में पीछे रह जा रहे हैं, आप मैथ में कितना समय लगा रहे हैं, आप रीजनिंग में कितना समय लगा रहे हैं, क्योंकि साइंस और जीके में इतना समय नहीं लगता जितना मैथ रीजनिंग में लगता है। आपको प्रैक्टिस कर करके मैथ और रीजनिंग में समय को कम लाना पड़ेगा।
अब बात करते हैं C B T one. C B T one में चार सब्जेक्ट आएंगे, मैथ, रीजनिंग, साइंस, जीके। इस जीके के अंदर हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी सब घुस जाएगी। टोटल सवाल बैठेंगे पिछहत्तर, पिछहत्तर नंबर का ये पेपर होगा और समय मिलेगा सिर्फ साठ मिनट। यही खेला है, यही खेल है। इसीलिए मैं कह रहा हूँ प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन पेपर हैं उसको प्रैक्टिस करो। किस लिए? स्पीड बनाने के लिए। पेपर होने के बाद आप ये ना कहो यार मेरे पांच सवाल छूट गए, बस वही नहीं होना चाहिए, ठीक है। निगेटिव मार्किंग भी होती है एक तिहाई की, ठीक है। ये क्वालिफाइंग एग्जाम होता है, यानी कि इसमें सिर्फ पास होना होता है। आप चाहे पिछहत्तर में से पिछहत्तर ले आओ या पिछहत्तर में से साठ, अगर दोनों लोग पास हैं तो दोनों लोग पास हो जाएंगे, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। जो पेपर में मेरिट में नंबर जुड़ते हैं वो सीबीटी टू के जुड़ते हैं। तो सीबीटी वन में देखो बीस नंबर मैथ के, बीस नंबर पच्चीस नंबर रीजनिंग के और बीस साइंस के। यानी अगर सिर्फ आप तीन सब्जेक्ट पकड़ के चलो, math reasoning science, math reasoning science, पिछहत्तर में से पैंसठ नंबर की मैथ रीजनिंग साइंस। Railway का सिंपल सा मोटो है, मतलब मैं अपनी तरफ से डायलॉग पेल रहा हूँ कि अगर आपने मैथ रीजनिंग साइंस अच्छी कर ली, स्पीड बना ली, एक्यूरेसी बना ली, समझो Railway का एग्जाम आपका गारंटी से निकल गया। जीके की तरफ कोई खास देखने की जरूरत नहीं है, आप उसको कोई ऐसी ट्रिक से भी यूज सीख सकते हो छोटे मोटे से, ठीक है। पर जिसकी तरफ आपको ध्यान देना है वो क्या है, मैथ रीजनिंग साइंस। जरा सीबीटी टू देखो, जिस जो, जो कि आपकी नौकरी लगवाएगा, यही वो पेपर है जो आपकी नौकरी लगवाएगा। कितने नंबर के सवाल हैं? सौ, सौ सवाल हैं। कितना समय है? नब्बे। अब भी आपको स्पीड जो है बढ़ानी पड़ेगी। पच्चीस नंबर मैथ, पच्चीस नंबर रीजनिंग, चालीस नंबर साइंस, चालीस भाई साहब चालीस। यही मैं कह रहा था कि मैं ट्यूशन पढ़ाता था फिजिक्स का, फिजिक्स इसमें ज़्यादा आती है। जो सीबीटी टू का साइंस है ना, इसमें फिजिक्स ज़्यादा आती है, और यही मुझे फ़ायदा रहा जिससे कि मैं पास हो गया भैया, सही बता रहा हूँ। वरना यार एक से एक होशियार बच्चे पड़े हुए हैं। पच्चीस पच्चीस पचास और चालीस नब्बे, सौ में से नब्बे नंबर। मैथ रीजनिंग साइंस नब्बे आउट ऑफ सौ, मैथ रीजनिंग साइंस पैंसठ आउट ऑफ पिछहत्तर। अब आप खुद देखो, सिर्फ तीन सब्जेक्ट आप कर लो यहाँ पर, वही सब्जेक्ट आपकी, वही पढ़ाई आपकी यहाँ काम आएंगी, कोई अलग से थोड़ी पढ़ना है यार। सीबीटी वन सीबीटी टू दोनों सेम, कोई अलग से नहीं पढ़ना है। जो सवाल उसमें वो सवाल इसमें, जो सिलेबस इसमें वो सिलेबस में, कुछ भी अलग नहीं है। हाँ, सीबीटी टू में दो चार सब्जेक्ट अभी अलग आएंगे, वो मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। और आज सीबीटी टू में टेक्निकल का भी आता है। टेक्निकल में क्या आता है भैया? टेक्निकल में पिछहत्तर क्वेश्चन होते हैं और साठ मिनट होते हैं, कोई दिक्कत नहीं पड़ती है, बहुत आसान पेपर होता है। एक किताब आएगी पेपर में, उस समय आएगी जब आपकी वैकेंसी होंगी ना, उस समय टेक्निकल की किताब आ जाएगी। इलेक्ट्रॉनिक्स की हो तो इलेक्ट्रॉनिक्स वाली खरीद लेना, मैकेनिकल के हो तो मैकेनिकल खरीद लेना, इलेक्ट्रिकल वाले हो तो इलेक्ट्रिकल की खरीद लेना, जिसके हो भाई साहब उसके खरीद लेना, है ना। ये इसमें सिर्फ पास होना होता है, इसके नंबर नहीं जुड़ते हैं। पर ये जो सौ नंबर है ना नब्बे मिनट में, इसके नंबर जुड़ते हैं भैया, यही है जो आपकी नौकरी लगाएगा। सत्तर परसेंट नंबर जुड़ेंगे इसके।
अच्छा, आगे बढ़ने से पहले एक बार इनका सिलेबस भी देख लेते हैं। सी बी टी वन और सी बी टी टू, ये मैंने पहले भी वीडियो बनाई थी तो तभी का मैंने पेज संभाल के रखा हुआ है। सी बी टी वन का सिलेबस देख लेते हैं भाई साहब, ये सब डिटेल मैं आपको बता चुका हूँ। पिछहत्तर सवाल हैं पैंसठ मिनट में। जरा ये मैथ का सिलेबस देख लो, मैंने एक एक टॉपिक लिखा हुआ है। इससे फ़ायदा क्या है? इससे फ़ायदा ये है, आपने यूट्यूब में डाला डेसिमल्स फॉर एसएससी या फॉर Railway, आपकी बहुत सारी वीडियो निकल के आई, जिस चैनल की आपको सबसे अच्छी वीडियो लगे उससे आप पढ़ लो। इससे दूसरा फ़ायदा क्या है, मान लीजिए आपको यही भी चैनल पढ़, पकड़ के पढ़ रहे हैं, उससे आप एक एक टॉपिक पढ़ते जा रहे हैं पढ़ते जा रहे हैं, आपको कैसे पता चलेगा आपका सिलेबस पूरा हो गया? आपको कैसे पता चलेगा कि आपने जितना पढ़ लिया है, भाई यूट्यूब चैनल वाले ने कह दी सिलेबस कंप्लीट, आपको कैसे पता चलेगा कि आपका कोई टॉपिक नहीं बचा? इससे पता चलेगा। आप देखो आपके जो जो टॉपिक हो गए आप उन पर टिक मारते जाओ, टिक मारते जाओ, टिक मारते जाओ, आपको पता रहेगा हमेशा कि आपका सिलेबस कंप्लीट हुआ या नहीं हुआ है। ये हो गया क्या, रीजनिंग हो गया, ये हो गया मैथ, ये भैया साइंस में तो क्या है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, ठीक है। अच्छा, ये तो हो गया सी बी टी वन, कुछ नहीं है सी बी टी वन में, बस मैथ रीजनिंग साइंस पकड़ लो, आपका काम हो जाएगा। सी बी टी टू, दोबारा मैं यही कहूँगा, मैथ रीजनिंग साइंस पकड़ लो, सी बी टी टू में भी आपका काम हो जाएगा, ठीक है। मैथ के पच्चीस, रीजनिंग के पच्चीस और साइंस के हैं चालीस। अब देखो साइंस में क्या क्या बढ़ जाता है। साइंस में देखो सिक्स से टेन तक की फिजिक्स केमिस्ट्री बायो तो रहती रहती है, इसके अलावा एक सब्जेक्ट बढ़ जाता है इंजीनियरिंग ड्राइंग, एक सब्जेक्ट बढ़ जाता है क्या, इंजीनियरिंग ड्राइंग। इसके अलावा देखो ये जो बीच के टॉपिक हैं ये सब के सब फिजिक्स के टॉपिक हैं, फिजिक्स के टॉपिक है नहीं है। यही मैं बताना चाह रहा था कि मैं ट्यूशन पढ़ाता था तो मुझे बड़ी आसानी रही, मुझे कोई दिक्कत नहीं पड़ी ऐसी। इसके अलावा थोड़े से कंप्यूटर के सवाल, थोड़े से एनवायरनमेंट के सवाल, इसके ऊपर आपको कोई डरने वाली बात नहीं है, बच्चों वाले सवाल आते हैं। चालीस नंबर की बैठती है साइंस भाई साहब, चालीस नंबर की, पच्चीस की मैथ, पच्चीस की रीजनिंग हो गए पचास, और चालीस की साइंस हो गए नब्बे, सौ में से नब्बे नंबर सिर्फ तीन सब्जेक्ट, ठीक है। अच्छा, इसके बाद अब बहुत से बच्चे पूछेंगे कि हमें टेक्निकल का सिलेबस देखना है, तो भाई साहब ये डी जी ई टी की वेबसाइट पर जाना और वहाँ से सिलेबस डाउनलोड कर लेना। वहाँ पर बहुत सारी ब्रांच आएंगी, जो आपकी ब्रांच हो वो सेलेक्ट कर लेना और आप अपना सिलेबस डाउनलोड कर सकते हो। तो ये बात हो गई सिलेबस की। वीडियो पॉज करके इन टॉपिक्स को नोट कर लेना। तो साइको में मैंने बताया, साइको में कुछ नहीं होता है। जब आपका सी बी टी टू पास हो जाएगा उसके बाद आपका अगला पेपर जो होगा वो साइको का होगा। इसकी ऑनलाइन टेस्ट सीरीज आ जाती हैं जिसको कि आपको डेली बैठ के लैपटॉप में, कंप्यूटर में प्रैक्टिस करनी है पेल के। जितनी ज़्यादा प्रैक्टिस करोगे आपकी उतनी अच्छी स्पीड बनेगी और पेपर आपका उतना ही अच्छा जाएगा और ज़िंदगी के आपको मज़े लेने हैं। इसके बाद आपका होगा मेडिकल। मेडिकल में आपको कुछ नहीं करना है, टेंशन नहीं लेनी है, दारूबाजी नहीं करनी है और स्टंटबाजी नहीं करनी, कहीं पता चले मेडिकल से पहले टांग तोड़वा के बैठ जाओ, ठीक है। कोई लड़ाई झगड़ा नहीं करनी, कभी तुम पे कोई केस वूस कर दे, फालतू में फंस जाओगे।
अच्छा, तो ये हमारा हो गया कंप्लीट कि भाई साहब किस तरह से तैयारी करनी है। दोबारा सुन लो, अगर कुछ कमी रह गई हो तो भैया घर पे बैठो, अलग-अलग सब्जेक्ट की कॉपी बनाओ, पढ़ाई शुरू करो, एक किताब खरीदो जिसमें कि आप डेली एक दो पेपर सॉल्व करो, समय के अंदर सॉल्व करो, पढ़ते जाओ, सॉल्व करते जाओ। एक महीने बाद आप देखो कि आप साठ मिनट के अंदर पिछहत्तर सवाल अटेम्प्ट कर पा रहे हो, नहीं कर पा रहे हो, आप अपने मार्क्स बढ़ा पा रहे हो, नहीं बढ़ा पा रहे हो। जब आप शुरू शुरू में सॉल्व करोगे, मैं आपको दोबारा बता रहा हूँ, बहुत से बच्चे सोचेंगे सिलेबस कंप्लीट करने के बाद इसको सॉल्व करें ना, पहले दिन इसको सॉल्व करो, पहले दिन आपका क्या लेवल था वो नोट करो, और बीस, पच्चीस, तीस दिन बाद, एक दो महीने बाद जब आप सिलेबस कंप्लीट कर लो, आप मैथ रीजनिंग साइंस पढ़ लो, उसके बाद आपका क्या लेवल हो गया है वो नोट करो। देखो आप कि शुरू में आपके कहीं, अ, मतलब पिछहत्तर में से पचास नंबर आ रहे थे, बाद में पिछहत्तर में से साठ पैंसठ आ रहे हैं या नहीं आ रहे हैं, आपका लेवल बढ़ा है या नहीं बढ़ा है, आपकी स्पीड बढ़ी है नहीं बढ़ी है, और नहीं बढ़ी है प्रैक्टिस करो, कैलकुलेशन फास्ट करो। भाई आप स्पीड कैसे बढ़ा सकते हो? कैलकुलेशन फास्ट है। कैलकुलेशन जिसकी तेज होती है उसका बहुत अंतर आ जाता है सॉल्व करने में सवाल। बहुत से बच्चे रीजनिंग में घंटों ले जाते हैं, मैथ में घंटों ले जाते हैं, क्यों? क्योंकि उनकी कैलकुलेशन धीमी है। ठीक है, बुक्स किसी भी एग्जाम को पास करने के लिए बहुत ज़रूरी होती हैं। आप जिस सब्जेक्ट की बुक चाहें उस सब्जेक्ट की मंगाएं, अगर आपके पास है तो कोई बात नहीं, पर ये तो पक्का नहीं होगी। इसीलिए मैंने देखो मेरे पास बाकी बुक है, मेरे पास ये बुक भी है, और देखता हूँ मेरे पास कौन सी बुक है। मेरे पास देखो ये बुक है जीके की, मैंने आपको दिखाई, मैंने आपको नहीं दिखाई। मैंने आपको कौन सी बुक दिखाई? मैंने आपको दिखाया सॉल्व पेपर। सॉल्व पेपर समझ लो ये आपकी नौकरी रखी हुई है। ठीक है, इस यही तुम्हारी strategy है, पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक इन सॉल्व पेपर्स को, पुराने जो पिछले साल आए थे, इनको करना है, करते जाना है, करते जाना है, करते जाना है। यही आपकी स्पीड, यही आपकी एक्यूरेसी, यही आपकी टाइमिंग लाएंगे। इसके अलावा किसी को कोई कन्फ्यूज़न हो आप सवाल कर सकते हैं कमेंट करके।